कैसे हो आप लोग दोस्तों, मैं हूं Akash Pandey और आप देख रहे हैं यूनिक सेल्फ यूनिक। ये इंटरव्यू मिस्टेक सीरीज चल रही है। अब मिस्टेक में अपने लास्ट टाइम डिस्कस किया था वो टेक्निकल राउंड, उसमें भी स्ट्रक्चर का किया था। आगे और भी अलग अलग मिस्टेक्स आएंगे टेक्निकल राउंड के, बट आज का जो टॉपिक है ये एचआर राउंड से रिलेटेड है। मतलब एचआर इंटरव्यू में हम लोग कौन कौन से मिस्टेक करते हैं गाइस, जिसकी वजह से हमारा सिलेक्शन रुक जाता है। तो चलिए इसे फ्रेशर और एक्सपीरियंस दोनों को ही मैं कवर कर लूंगा साथ में ही। चलिए एचआर इंटरव्यू में सबसे पहली चीज जो होती है गाइस वो होती है कि कुछ फिक्स क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, जिसको इंटरव्यू में मतलब जिसके लिए यूट्यूब पे तो लाखों वीडियो है, तो मुझे एक्सप्रेस करने की जरूरत नहीं है, जिसमें से कुछ इंपॉर्टेंट है जिनको मैं पहले पकड़ लेता हूं। जैसे कि पहला है इंट्रोड्यूस योरसेल्फ। गाइस हम लोग को अपना इंट्रोडक्शन ही नहीं तैयार रहता है, हम लोग इंट्रोड्यूस करते हैं तो कितना एक लाइन इंट्रोड्यूस किए, उसके बाद हमको लगता है यार हम क्या बनाएं अपने बारे में। तो अपने बारे में बताना होता है तो हम अपने परिवार के बारे में बताने लगते हैं और उसके बाद हमारे परिवार में कौन क्या करता है ये बताने लगते हैं, या फिर ये बताने लगते हैं कि हमारा पास्ट में क्या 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 हुआ था, ठीक है। वो मत बताइए, पास्ट में बताइए, अपना टेक्निकल पास्ट बताइए, ठीक है। एक इंटरव्यूअर जब हमेशा याद रखिए कि जब आप किसी के सामने बैठे हैं तो यार वो ना बिजनेस करने बैठा हुआ है, ठीक है। क्यों बिजनेस करने बैठा हुआ है? क्योंकि उसको अपनी कंपनी को रन करना है ना, तो बिजनेस करने के लिए वो आपको हायर कर रहा है, ठीक है। तो आपको हायर किस लिए करेगा? तो उसको आपको हायर करने के लिए सिर्फ और सिर्फ उसको मतलब है आपके प्रोफेशनल लाइफ से, ठीक है। जरूरत पड़ी, कुछ शक हुआ तो आपके बैकग्राउंड पे थोड़ा सा जाएगा कि हाँ भाई इनके, इनके घर से हैं, इनके क्या बोलते हैं मदर फादर क्या करते हैं, भाई बहन क्या करते हैं, वो जरूरत पड़ती है तब। एक बिजनेसमैन को सिर्फ और सिर्फ अपने काम से मतलब होता है, इसलिए वो आपसे चाहता है कि जब आप इंट्रोडक्शन दें अपना तो आप उसमें अपने स्किल्स को एक्सप्रेस करें, ठीक है। आप उसमें बताएं कि आप कौन से कॉलेज से हैं, अगर बहुत अच्छे कॉलेज से हैं तो उसको जरूर हाईलाइट करिए, थोड़ा सा उसका भी बेनिफिट ले लीजिए। अगर आपके पास टेक्निकल जो नॉलेज है उसको भी थोड़ा सा एक्सप्लोर करिए कि भाई ये ये चीज़ें मैं कर लेता हूँ, क्योंकि देखिए आप ये जानिए कि एचआर इंटरव्यू में कोई टेक्निकल पैनल थोड़ी बैठा हुआ है, तो उसको अगर रिजल्ट बताओगे तभी वो समझेगा। आप बताओगे मैं staad.pro जानता हूँ, etabs जानता हूँ, अच्छी बात है। अब staad.pro में क्या जानते हो थोड़ा सा उसको एक्सप्रेस कर दो आसान भाषा में, उसको टेक्निकलिटीज में बताना कि मैं पी डेल्टा इफेक्ट्स की एनालिसिस करता हूँ, नहीं नहीं मैम हमको पता है कि कैसे सबमिट करनी पूरी ड्राइंग्स को, हमको पता है कि पूरी ड्राइंग्स को कैसे एक software से दूसरे software के इंटरफेस पे लेके आते हैं, वहां से रिजल्ट लेके कैसे क्लाइंट को सबमिट करना है, ईच एंड एवरीथिंग मुझे पता है, ये software में मैंने सीखा है। उसके साथ आपको एक्सप्रेस करना चाहिए कि भाई मैं यहाँ से पढ़ा हूँ, ये मेरा पास आउट ईयर है, इस ईयर से इस ईयर तक मैंने यहाँ पे जॉब किया हुआ है, और जो वहाँ पे जॉब किया था उसमें इतना बढ़ा चढ़ा के बताइए कि मुझे ये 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 काम किया था मैंने। क्यों? क्योंकि उससे उसको लगेगा कि यार इसको सैलरी थोड़ा सा <laughs> ज़्यादा देना है, ठीक है। तो ये माइंड में आप मेकअप बनाइए कि मुझे इंट्रोडक्शन अपना तैयार रखना है, पहला मिस्टेक से होता है। दूसरा मिस्टेक्स हमने देखा है कि हॉबीज़ पे लोग बहुत गलती करते हैं। हॉबीज़ में लोग बोल देंगे मैं ट्रैवलिंग करना मुझे पसंद है, कोई बोल देगा मुझे मूवीज़ देखना पसंद है। उनसे पूछ लो कि लास्ट मूवी कौन से देखी तो बोलेंगे कोरोना के पहले देखा था। अच्छा पूछ लो कौन डायरेक्टर था, आप ये थोड़ी देखने गए थे, हम तो गर्लफ्रेंड के साथ गए थे घूमने के लिए, बस देख लिया था थोड़ा सा।
ठीक है जी। तो ये आपकी हॉबीज़ नहीं है, ठीक है। हॉबीज़ इतना ईजी वाला रखिए ना कि पूछ के भी परेशान हो जाए, जैसे कि कुकिंग, ठीक है। अब कुकिंग हॉबी में क्या पूछेगी आपसे, चाय बनाना आता है आपको, ठीक है, दाल चावल बनाना आता है, बता दो, डीप में बता सकते हो आप। ऐसी हॉबीज़ मत बताइए उनको कि जिससे को आपको एक्सप्रेस करना। कुछ लोग बोलेंगे ट्रैवलिंग, कहाँ गए थे ट्रैवल करने, दो तीन साल पहले मैं गोवा गया था। अच्छा कौन से ट्रेन से गया था, ये नहीं याद है, ठीक, फंस जाओगे भाई। गोवा में कौन कौन सी जगहों को एक्सप्लोर किया था पता नहीं है, तो मत करो ये सब, ठीक है। सिंपल बताओ कि मेरी ये हॉबीज़ है, ठीक है। बुक्स पढ़ना अगर रियल में, जैसे मैं बुक्स पढ़ना बताता हूँ, लेकिन आप देखोगे मेरे पीछे बहुत ढेर सारे बुक्स ही बुक्स है, तो बुक्स मैं पढ़ता हूँ इसलिए मैं बताता हूँ। आपको सजेस्ट करूँगा कुकिंग बताइए आपकी हॉबीज़। ये दूसरी मिस्टेक्स होती है। तीसरी मिस्टेक्स आप लोगों में से बहुत से लोग होते हैं जो एक प्रोफाइल से दूसरे प्रोफाइल में आना होता है, तो वो एक बता देते हैं कि ये वाली जो प्रोफाइल थी बहुत हार्ड वर्किंग थी। मैक्सिमम अपने अगर डोमेन की बात करूं तो बहुत से साइट इंजीनियर वाले बच्चे आते हैं स्ट्रक्चर के इंटरव्यू के लिए या फिर बीम के इंटरव्यू के लिए, उनसे पूछो कि क्यों स्विच करना चाहते हो, एचआर थोड़ा सा पर्सनली होने की कोशिश करती है जिससे आप सच्चाई पूरा बाहर निकाल दो। आप तुरंत ही बोलते हो मैं बहुत हार्ड वर्किंग जॉब था, सिटी से बाहर थी पूरी जॉब, ठीक है, वहाँ पर हम फैमिली को मैनेज नहीं कर पाते थे, उसके साथ ही साथ मॉर्निंग इवनिंग का कोई टाइमिंग नहीं था। आप ये सब बकवास करने लगते हो, ये सब बकवास है गाइस। क्यों? क्योंकि उनको पता है कि ये भाई यहाँ पर भी तो कुछ यही होने वाला है, ठीक है, अगर इसको हार्ड वर्किंग दिया तो छोड़ के भाग जाएगा, ठीक है, जैसे आपने अभी साइट की जॉब छोड़ने की कोशिश कर रहे हो, ठीक है, इसलिए ये सब बहाने नहीं देने हैं। अब इसी चीज़ को आप पॉजिटिव कर सकते हो, अगर साइट का एक्सपीरियंस है ना आपके पास, उसको पॉजिटिव करो। आप बोलोगे सर पॉजिटिव कैसे करते हैं, आप उनको बताओ कि ma'am I have done my two years on site, ठीक है, I know each and everything in practical manners, how to provide development length, how to provide beam, how to provide column, each and everything I have a technical knowledge. Now I am trying to switch in structures और beam so that I can explore more in our domain, ठीक है, मैं और एक्सप्लोर कर सकूं, मैंने जो प्रैक्टिकल तो मैंने देख लिया है। ऐसे घुमाओ अपने साइट इंजीनियरिंग के एक्सपीरियंस को कि वो लगे कि यार ये तो वैलिड एक्सपीरियंस है, इसको काउंट करके इसको सैलरी देनी चाहिए, ठीक है। उसको बताओ कि मैंने यहाँ पर पूरा एक्सप्लोर कर लिया, now I am trying to explore this industries like structure engineering, structure engineering में बहुत कुछ सीखने को है। तो ऐसा एक्सप्लोर करो कि उसको ये नहीं लगना चाहिए कि आप मजबूरी में जॉब करने आए हो, इसको ये लगना चाहिए कि आप सीखने के लिए प्लस और अपना एक्सपेंडिचर करने के लिए, ग्रोथ के लिए आप यहाँ पर आए हो। ऐसा करोगे तो ये आपकी जो लाइक एक्सपीरियंस है ये पॉजिटिव कन्वर्ट हो जाएगा। चलिए, तीसरी मिस्टेक जो मैंने देखा है लोगों के साथ वो है कि बहुत ढेर सारे बच्चे, उनको यही आइडिया नहीं रहता है कि क्या मैं ऑफर दूं, मतलब सॉरी क्या मैं सैलरी के लिए बोलूं, मतलब अगर उनसे पूछा गया कि व्हाट सैलरी यू वांट, ठीक है, तो कोई बोलेंगे इतना हाई, कोई बोलेंगे इतना स्लो, ठीक है, और रिजेक्शन उनका हो जाता है, ठीक है। कैसे? कोई बोला 12,000। वो ऐसा इंस्ट्रक्ट हो जाते हैं कि जैसे कि 12,600 दे देंगे तो वो नहीं लेगा, या फिर 11,500 दे देंगे तो नहीं लेगा। कभी भी जब सैलरी किसी को एक्सप्लेन करिए तो एक रेंज दीजिए सो that कि they can think about that range, ठीक है। आपको एक रेंज देना चाहिए कि इस रेंज का मैं सैलरी ले सकता हूँ। सपोज आप फ्रेशर हैं तो आपको ऐसी सैलरी देनी चाहिए कि भाई सामने वाली कंपनी भी अपने आप को देख पाए कि हाँ यार ये बंदा ना थोड़ा फ्लेक्सिबल है। आप बोलोगे सर इसका मतलब कैसे आंसर देना चाहिए, तो पहला आंसर आपको तो सबसे बेस्ट आंसर अगर फ्रेशर हो आप तो आपको बोलना चाहिए एज अ इंडस्ट्री नॉर्म्स, ठीक है। आपसे कोई पूछे कि what's your salary expectation, you can just say as per industry norms, as per company norm मत करना। एज पर कंपनी नॉर्म मतलब बोलेगा मेरे कंपनी का 5000 नॉर्म है तो क्या 5000 पे करोगे? नहीं, एज पर इंडस्ट्री नॉर्म्स। जैसे आप ये बोलते हो तो जो इंडस्ट्री का एक, लाइक एक, एक आंकड़ा होता है कि भाई 12,000, 15,000, 20,000 जो भी चल रहा है वो आपको ऑफर होता है। लेकिन जो एचआर होती है बहुत चालाक होती है, ठीक है। वो आपसे क्या पूछती है, अब please give me the numbers, ठीक है। अब नंबर में आप फंस गए, आपने सोचा ही नहीं था, आप फट से बोल दो कि 12,000 या 15,000 फिर 25,000, मत बोलो ऐसा, उसको रहने दो, ठीक है। I ma'am actually I am living in Pune और living in Mumbai और Delhi, so I think like best salary for me if you are if you want to know in numbers 15 to 20 range दे दिया आपने। उसको ये दिमाग में तो आ गया ना कि बंदा फ्लेक्सिबल है, अगर 15 दूंगी तो भी काम करेगा, 20 दूंगी तो भी करेगा, 16-18 में भी खुश हो जाएगा ये। तो फ्लेक्सिबल बंदे पसंद होते हैं कंपनीज को, तो आपका ये राउंड क्लियर हो गया 100% मान लीजिए। अब बोलोगे सर कैसे बोलूँ कि 15 से 20 ही लेना है, तो आप देखो कि जो कंपनी है वो कितनी बड़ी है, उसके बेस पर सैलरी दिया जाता है। कभी भी अगर आप मेरे कंपनी में आओगे मैं आपको 1 लाख रुपए ऑफर नहीं करूंगा मंथली। क्यों? क्योंकि मेरा टर्नओवर उस हिसाब से होना चाहिए ना, ठीक है। तो आपको देखना चाहिए कि जिस कंपनी में इंटरव्यू देने जा रहा हूँ ग्लासडोर डॉट कॉम से उसका थोड़ा सा आइडिया ले लो कि उस कंपनी का एवरेज प्राइस क्या वगैरह चल रहा है, ठीक है। उसके हिसाब से कंपनी का नेटवर्थ कितना है ये सब भी आपको इंटरनेट पर मिल जाता है, उसके हिसाब से सैलरी की उम्मीद करो। एमएनसी है तो आप एज अ फ्रेशर हो तो भी आप 25 से 30 हज़ार रुपये आप ऑफर मतलब ले सकते हो, उनको बता सकते हो कि मुझे इतना चाहिए। मिड लेवल है तो 20 से 25, छोटी कंपनी है 15 से 20, ऐसे रेंज दो। रेंज दो के तो हमेशा इंटरव्यू को पसंद आता है कि यार ये बंदा फ्लेक्सिबल है हर काम को करने के लिए। चलिए, तो ये थी आपकी तीसरी मिस्टेक जो आपके साथ होती है, आप सबको पता है, बहुत बार रिजेक्ट हुए होंगे। अब बात करते हैं चौथी मिस्टेक्स की। चौथी मिस्टेक्स वो आपसे फ्लेक्सिबिलिटीज को और थोड़ा जज करते हैं, ठीक है। कैसे? वो बोलते हैं कि मेरे यहाँ पर कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें ट्रैवलिंग करना पड़ता है, बट एक्चुअली बताऊं तो जो जिस डोमेन को मैं पढ़ाता हूँ उस डोमेन में बहुत कम ट्रैवलिंग होती है, रेयर होती है, कभी-कभी इंस्पेक्शन वगैरह करना होता है बस। तो आपसे पूछते हैं कि कभी आपको मुंबई दिल्ली जाना पड़ा तो are you okay with that, तो आप बोलना है यस, ठीक है। कई लोग स्ट्रक्ट हो जाते हैं, नहीं नहीं I can't go because like I am living here so like family is not going to allow me. भाई अभी वो सब खत्म हो गया, आप बड़े हो चुके हो, फैमिली अलाउ करेगी अगर आपके पास पैसे आए रहे तो।
तो आपको ये नहीं बोलना है कि भाई मैं नहीं कर सकता, एकदम फ्लेक्सिबल हो आप, ऐसा आपको एक्सप्रेस करना है, ठीक है। चलिए, जो एक और लास्ट प्रॉब्लम आपके साथ मैंने देखा हुआ है, वो देखा हुआ है कि आपको एक क्वेश्चन तो पूछेगी पूछेगी कि आप पाँच साल के बाद अपने आप को कहाँ देखना चाहते हो, ठीक है। तो बहुत से बच्चे जो फ्रेशर होते हैं उनको नहीं पता होता, वो बेचारे बड़े भोले होते हैं, बोलते हैं I want to become entrepreneur, I want to open my own business, ठीक है। भाई ये सब मत बोलो, वहाँ झूठ बोलो। क्या झूठ? डेफिनेटली करो, ये सबसे बेस्ट चीज़ है कि आप अपना खुद का करो, लेकिन वहाँ क्या बोलना है ये बोलो, ठीक है। वहाँ पर ये आपको बोलना है कि I want to become at managerial position so that I can manage the team, ठीक है। I like to manage a team. तो बोलेंगे कोई एग्जाम्पल है, आपने कभी मैनेज किया है? Yes ma'am, I when I was in college तो I was a cricket captain. नहीं हो तब भी फेंक दो, ठीक है। क्यों? वहाँ ज़रूरत है, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर उनको पता चलेगा अच्छा इसके अंदर एक क्वालिटीज़ है कि ये टीम को मैनेज कर सकता है। तो ऐसा कुछ बताओ कि उससे कंपनीज को बेनिफिट हो, ठीक है जी। और एक तो आपने सुना ही होगा, बहुत से लोगों ने बताया होगा कि कंपनीज आपसे पूछती है व्हाट्स योर बिगेस्ट अचीवमेंट्स, ठीक है। तो जो भी बिगेस्ट अचीवमेंट्स है थोड़ा सा हाई लेवल करके बताओगे तो उनको अच्छा लगेगा कि मेरे कंपनी में एक ऐसा बंदा है जो कुछ लाइफ में उखाड़ा हुआ है, मतलब कुछ बड़ा किया हुआ है, तो उनको थोड़ा सा ऑनर फील होता है, इसलिए आपको बताना बताना है, ठीक है। तो ये सब कुछ कॉमन मिस्टेक्स हैं जो इंटरव्यू में मैक्सिमम लोग करते हैं। बहुत से वैसे तो और भी मिस्टेक्स हैं, लेकिन वो सब मैं उम्मीद करता हूँ कि एक आप इंजीनियर हो तो आप थोड़ा बहुत तो टेक्निक लगा ही लेते हो कि एक एचआर को कैसे बनाना है, ठीक है। लेकिन ये सब कुछ थे ना, इनको प्लानिंग नहीं रहती है तो हम फंस जाते हैं। मैक्सिमम लोगों के इंटरव्यू मैंने भी लिया है, एचआर राउंड के भी इंटरव्यू मैंने लिए हुए हैं, अगर एचआर में नहीं रहती थी तो, तो उसमें देखता था मैं, लोग यही बोलते थे साइट वाला तो बड़ा लोग फंसते। आप लोगों ने भी एक्सप्रेस किया, एक्सपीरियंस लिया होगा इसका। कई लोग बोलते हैं, मतलब कई एचआर बोलती है कि जब आप साइट पर जॉब कर रहे थे तो मैं आपको डिजाइनिंग में क्यों स्विच करूं, तो आप उनको बोलो कि I have a practical experience, so I want to switch in structure so that I can do that same things in software, same thing I can explore, because structure is a big domain, I can learn a lot here, that's why I want to switch from site to here. तो बोलेंगे साइट पे क्या आप सीखने को नहीं था? No ma'am, I think I learn everything whatever required for site. ऐसे पॉजिटिव घुमाओ उनको, उनको लगे कि हाँ यार ये बुराई करके नहीं आ रहा है। और याद रखना एक और चीज़, छोटी चीज़, एक्सपीरियंस वाले लोग बड़ी गलती करते हो, आप किसी कंपनी के छोड़े तो आपको लगता है इसकी कितनी बुराई कर दो इस कंपनी की, मत करना, ठीक है। क्यों? वो गलत इंप्रेशन जाता है। नेक्स्ट जो एचआर है उसको लगता है कि भाई इसने अगर मेरी कंपनी छोड़ा कल को तो तीसरे को यही बताने वाला है इस कंपनी की मिस्टेक्स, ठीक है, इसको याद रखना। और हाँ, एक और चीज़ जो एक्सपीरियंस वालों के लिए इंपॉर्टेंट है, कंपटीटर कंपनियां पूछी जाती हैं आपसे। लाइक अगर कोई एक कंपनी है उसका कंपटीटर कोई ना कोई मार्केट में रहता ही रहता है, ठीक है, तो पूछते हैं कि आपको इनके बारे में क्या पता है, ठीक है, या फिर उनको आपको हायर नहीं करना है, सिर्फ आपकी कंपनी का राज जानना है, तो वो आपसे बार बार पूछेंगे कि आपकी कंपनी में प्रोजेक्ट कहाँ से आते हैं, कैसे आते हैं, वहाँ पे अपने आप को सेव करना है। क्यों? क्योंकि उनको पता है कि अगर इसको मैंने कल को हायर किया तो ये मेरे कंपनी का भी पोल खोल देगा, ठीक है, तो किसी कंपनी का पोल मत खोलिए, किसी कंपनी का बुराई मत करिए, इस चीज़ को हमेशा याद रखना, कंपनीज इस चीज़ पे बहुत फोकस करते हैं। चलिए, आपको मेरा एक्सपीरियंस से काफ़ी हेल्प मिलेगा, मुझे ये उम्मीद है। ठीक है, स्ट्रक्चर के इंटरव्यू का मैंने पहला वीडियो सीरीज स्टार्ट कर दिया था, दूसरा ये टेक्निकल है। अभी भी आ, क्या बोलते हैं, अगर आपको कंप्लीट structure engineer बनना है, कंप्लीट बीम का तैयारी करना है, पीईबी का तैयारी करना है, फिर से लास्ट में बताता हूं, जो लोग यहाँ तक देखे हैं, नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में है, Unique Civil ऐप पर जाइए, वहाँ पर ऑल इन वन बीम और पीईबी के कोर्सेज हैं। हैप्पी होली कोड यूज करिए, इंजॉय करिए, सीखिए ढेर सारी चीज़ों को। Thank you so much, जय हिंद, जय भारत।